सब्सक्राइब किज़े टेक्या नील यूटूब चानल को और बेल आइकन दबाए लेटेस टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अनील आप देखरे हैं हमारा यूटूब चानल टेक्या नील दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका मोबाईल में कभी न कभी ये डबल टैप ऑप्शन चालूआ होगा जैसे आप अपने मोबाईल में डबल टैप करेंगी तो आपका स्क्रीन डबल टैप पे जूम हो जाता है तो ये आपको गेम और खेलते में और कुछ कैल्स कैल्कुलेटर और कुछ भी यूज करने में आपको बहुत दिक्कत हो जाती है और आपको पता नहीं चलता कि यह कैसे ऑन हुआ और इसको कैसे बंद करें तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप से यही बात करूंगा देखें आप मैं अभी मेरा मोबा टाइप क्लिक करूंगा तो यह आटोमेटिकली आफ हो जाएगा तो इसी तरह से चीज को कैसे बंद करें मैं आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में बताऊंगा दोस्तों तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या होगा पर मैं इडिशनल सेटिंग्स पर क्लिक करूँगा एडिशनल सेटिंग्स में जैसे आप जाएंगे ना दोसतों उसमें आपको एकसेशेबलिटी नम की यह दीखेगी एकसेचेबिलिटी पर क्लिक कर दोंगा तो कुछ वेरिफिकेशन के लिए ऊ सिराओढ़ में पूछता ह पर सकरोल करते हुए जाना है उर देखना है Magnification Gestures, यह आपको आपको उस टे सेटिंग्स में देखना है AccessAbility में वो हर मोबाइल में AccessAbility में मिल जाता है दुस्तों आपको अगर आपके committing मुबाइल में स्मार्ट फार्मिशन होगा जो शर्क सूर्चिंग यह दिखें आप उसके बाद में आप डबल टैप करूँगा तो कुछ फरक नहीं पड़ेगा फिर से मैं इसको आउन कर देता हूं यह दिखें आप डबल टैप करूँगा तो ऑल्टोमेटिकली डिवाइज है ना जूम हो जाते हैं तो दोस्तों सिर्फ आपको यही करना है कि मैगनिफिकेशन गेस्चर जो है ना उसको आपको आपको डिवाइज से बंद कर देना है तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो हेल्पूल होआ वीडियो अच्छा लगा तो यार दोस्तों वीडियो को लाइक करो अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को करो मैं इसी तरह के प्रॉब्लम के सॉलुशन लेकर हमेशा आता रहता हूं तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा मिलते एक नावे वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए जाए हिन वंदे महातरम